आज अपन लोकस्ट के बारे में पढ़ेंगे लोकस्ट है वो राजस्तान का ही नहीं बलकि पूरे विश्व का सबसे एक इंपोर्टेंट पैस्ट है इसलिए इसको इंटरनेशनल पैस्ट भी कहते हैं लोकस्ट की करीबन 5 या 6 लेक्चर हैं यह अपना लेक्चर नमबर 1 है इसमें अपन लोकस्ट की डिफरेंट स्पीसीज के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले अपन बात करते हैं इसके क्लाशिपिकेशन की लोकस्ट की लोकस्ट है यह ओर्दर और्थोप टेरा में आता है और्थोप टेरा और इसकी फेमिली है एक्रिडिडी अब अपन यहां थोड़ी से समझने की बात है कि जो लोकस्ट और ग्रास ओपर में ली इन दोनों में क्या अंतर होता है तो इसमें क्या है जनरली जो ग्रास ओपर होते हैं वे कॉंग्रिगेट यानि एक साथ जुंड में लार्ज नमबर के अंदर इकटे हो जाते हैं और शुआर्म बन जाते हैं और फ्लाई करते हैं यानि उड़ते हैं लोंग डिस्टेंसेज के लिए वेजिटेशन को खाते हैं उसको अपन लोकस्ट कहते हैं ये होई अपनी लोकस्ट की डेफिनेशन लोकस्ट की डेफिनेशन को अपन डिफाइंड कर सकते हैं लोकस्ट आर्द ग्रास ओपर एट कॉनगी ग्रेट इन लार्ज नमबर इस लार्वी और लार्वी गो अपन यहां निम खेंगे अब यहां समझने की बात है कि जिसके अंदर यह ability नहीं होती है अब अपन इसकी species की बारे में बात करेंगे लगवग 500 species है ग्रास ओपर की पाई जाती है लेकिन वर्ड के अंदर mainly nine locust हैं वो important होती है इसमें अपनी सबसे पहले है Italian locust, Markon locust, Red locust, Brown locust, South American locust, Australian locust, Bombay locust, Migratory locust और Desert locust अब इन में nine जो species हैं इनके अंदर जो mainly नीचे वाली जो तीन है वो सबसे important है तो इसमें सबसे पहले जो है वो है Bombay locust इसका नाम scientific नहीं में पतंगा सक्सीनेटा और ये इंडिया, स्री लंका और मलेशिया में में पाई जाती है इसके बाद जो next locust है वो है अपनी migratory locust, locust माईग्रेटरिया ये पाई जाती है इंडिया, यूरोप, अपरिका, पाकिस्तान, इस्ट, एंड साउथ एशिया और आस्ट्रिया गे अंदर और जो सबसे important है वो है अपनी desert locust, desert locust है जिसको अपन सिस्टा सरका ग्रिगेरिया कहते हैं और ये इंडिया, पाकिस्तान, अरेबिया और नोर्थ अफ्रिकन कंट्रीज के अंदर पाई जाती है इनमें ये जो desert locust है वो सबसे important होती है अब अपन इनका जो तिनी important locust है उनका one by one अपन बात करेंगे इसमें जो पतंगा सक्सिनेटा जो बोंबे locust है ये इसकी activity है generally confined रहती है गुजरात और गुजरात तो नोर्थ साइड में और साउथ में है तमिलाडू एंड इसके adult हैं वो smaller होते हैं desert locust के comparison में और एक अपन इहां बात देखनी की है कि जो orthoptera होते हैं इसमें जो four wings हैं वो hardy होते हैं और hind wings हैं वो बिलकुल shaft होते हैं और इसका जो breeding season है ये monsoon breeding season होता आगी चलिके अपन मान इसकी breeding season की भी बात करेंगे जनरली तीन breeding season होते हैं और इसमें जो अपनी पतंगा सक्सी नेटा है इसमें है केवल मानसून breeding season ही होती है और ये बहुत important नहीं है अलागी कुछ important है लेकिन इतनी important नहीं है उसके बाद अपन बात करते हैं माइग्रेटरी लोकस्ट लोकस्टा माइग्रेटोरिया और ये species है वो इंडिया में राजस्तान और गुजरात में पाई जाती है इसका जो डिस्टिंगिस फीचर है आगे चलिके अपन डिस्टिंगिस फीचर की बाद में बात करेंगे अपन लेकिन इन तीनों में जो डिस्टिंगिस फीचर है इसमें एपसेंस ओफ वेंटरल टर्बकल्स एंड आई स्ट्राइप्स और जो में इंपोर्टेंट है वो है हाइंड विंग्स आर हाई लाइन विद दा यंग एंड येलो इन दा ओल्ड एंड और इसके पाद ये लोकस्ट है वो ब्रीडिंग जो कि मेंली बलुचिस्तान और पाकिस्तान के अंदर पाई जाती है और जो समर ब्रीडिंग है वो राजस्तान के अंदर पाई जाती है राजस्तान और गुजरात के अंदर और देरफूर में जनरली है इसकी साल में एकी ब्रूड यानि एकी जनरेशन इसकी पाई जाती है कुछ हद तक है कभी कबार ये राजस्तान और गुजरात के अंदर नुकसान पहुचाती है अब अपन बात करते हैं जो इंपोर्टेंट है और इंडिया में ही नहीं इंडिया से एंड जोइनिंग पाकिस्तान और अफ्रिकन कंट्रीज इस्पैसली केनिया सोमालिया इनके अंदर बहुत ही इंपोर्टेंट है और ये मोस्ट डेस्ट्रक्टिव से और लगबग है 30 मिलि होती है और इससे लगबग है 60 कंट्रीज 60 कंट्रीज है वो है इससे एफेक्टेड हैं वेस्ट और अफ्रिका तो असम इन इंडिया और 50 परसेंट ओप डिस एरिया ब्रीडिंग के नाकर इन दीज टू और थ्री कंट्रीज और बहुत इंपोर्टेंट है अब आगे चलके अब और बाद में बात करेंगे नेक्स स्लाइड के अंदर वो भी अपनी लोकस से रिलेटेड ही है